Hello friends, good evening. Turtle vine एक ऐसा पौधा है जो आपके घर को, आपकी बालकनी को बहुत ही आकर्षक बनाता है। अगर आप घर को हरा भरा जंगल जैसा बनाना चाहते हैं तो एक पौधा जो आपकी सहायता सबसे ज़्यादा कर सकता है और वो भी बहुत कम टेंशन या केयर के साथ, वह है turtle vine का प्लांट। वैसे आपको शायद पता ना हो कि यह एक सकलेंट्स की श्रेणी में आता है, पर इसमें ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है और सूखता भी नहीं है, जबकि ज़्यादातर अन्य सकुलेंट में सूखने का डर बना रहता है। फ्रेंड्स, ये turtle vine का जो प्लांट है ये बहुत ही आसानी से प्रोपोगेट हो जाता है। एक बार यदि आप इसे लेकर आते हैं अपने घर में, अपने अपने गार्डन में लगाते हैं तो आपके गार्डन से ये कभी भी नहीं जाता। एक से न जाने कितने सारे आप प्लांट्स तैयार कर सकते हैं। इसकी एक लता से ही दर्जनों लताएँ निकलती रहती हैं, जिनकी लंबाई आधे मीटर से एक मीटर तक जाती है और कुछ ही हफ्तों में पूरा गमला भर जाता है। अगर आप इसे हैंगिंग प्लांट में लगाते हैं तो हरी भरी लताएँ लटकती हुई बहुत ही सुंदर लगती हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से मैंने इसे हैंगिंग बास्केट में लगा रखा है और ये बहुत ही हरियाली भी देता है, जल्दी सूखता भी नहीं है, बस थोड़ी सी आवश्यक बातों का ध्यान रखना होता है। सर्दियों में लगभग सूख कर समाप्त हो जाता है ये, बट ख़त्म नहीं होता। मतलब जैसे ही गर्मियाँ स्प्रिंग शुरू होता है वापस ये हरा भरा होने लगता है। सर्दियों में जो इसके पत्ते हैं ना वो उजले उजले ड्राई ड्राई से आपको नज़र आने लगेंगे। तो ऐसे में आपको फेंकना नहीं है इसे, गर्मियाँ आते ही यह फिर से हरा भरा होने लगेगा। कई लोग यह समझकर इसे फेंक देते हैं कि यह पौधा सूख जाता है, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया ये पौधा कभी भी मरता नहीं है। जब भी आप इसे लगाएं, आप एक साथ एक टोकरी में पाँच सात छोटे छोटे दो दो इंच दो दो इंच के या एक इंच के छोटे छोटे कटिंग्स को लगाएं तो यह बहुत ही जल्दी हरा भरा हो जाता है। मुझे लगता है एक एक कटिंग लगाने से हरा भरा होने में थोड़ा टाइम लगता है फैलने में, लेकिन छोटी छोटी कई कटिंग्स को यदि हम बास्केट में लगा रहे हैं जिसको हमें हैंग करना है तो वह सब एक साथ ही बढ़ते हैं और एक गोलाकार रूप ले लेते हैं, जैसा कि आप देख रहे हो। ये एक साइड से खाली इसलिए है क्योंकि ये दीवार की तरफ जाता है। यदि ऐसी जगह टंगा होता जहाँ चारों तरफ रोशनी और पानी एक जैसी मिलती तो यह गोल बन जाता और बहुत ही सुंदर लगता। <clears throat> यदि turtle vine के लिए कुछ ज़रूरी बातों का ध्यान रखें तो इसकी सनलाइट रिक्वायरमेंट जो है, यह पौधा ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट में अच्छे से ग्रो होता है। ये तो आपको पता है कि जैसी अभी धूप पड़ रही है ऐसे में इसे बिल्कुल दोपहर वाली धूप में तो नहीं रख सकते। ऐसी जगह मैंने रख रखा है जहाँ शाम की थोड़ी सी धूप मिलती है और सुबह सुबह की एक घंटे की धूप मिलती है। जैसा दिल्ली वगैरह में उत्तर भारत में जब तापमान 40 डिग्री से ज़्यादा चला जाता है तब इसे तेज़ धूप से बचाना पड़ता है और अभी ये टाइम चल रहा है जब टेम्परेचर 40 एबव जाता है तो आपको अपने turtle vine को बचा कर रखना होगा, यानी ऐसी जगह रख दीजिए जहाँ पर कि <clears throat> इसे सनलाइट तो मिले लेकिन डायरेक्ट सनलाइट ना मिले, अदरवाइज़ इसकी पत्तियाँ जली जली सी रहेंगी। वैसे मैं आपको बताऊँ कि यह सामान्यतः डायरेक्ट सनलाइट को भी बर्दाश्त कर लेता है। यदि आपके घर में या बालकनी में या टेरेस पर ऐसी जगह नहीं है जहां आप इसे थोड़ा शेडी प्लेस दे सको तो डायरेक्ट सनलाइट को भी ये बर्दाश्त कर लेगा। लेकिन उसके लिए गर्मियों में आपको क्या करना होगा, हर एक दो तीन घंटे पे इस पे वाटर का स्प्रे करना होगा। वाटरिंग नहीं करनी, बहुत ही पानी नहीं डालना, स्प्रे बॉटल में पानी भर के और इसके पत्तियों पे थोड़ा-थोड़ा स्प्रे करना होगा। आप इसे साउथ वेस्ट या वेस्ट फेसिंग वाले बालकनी या विंडो पर हैंगिंग बास्केट में लटका सकते हैं। सुबह सिर्फ दो तीन घंटे की धूप से भी यह बहुत ही अच्छा ग्रो हो जाता है। यदि इसके वाटरिंग रिक्वायरमेंट की बात करें तो इस पौधे को थोड़ी नमी वाली मिट्टी चाहिए, लेकिन इतना भी पानी ना हो कि मिट्टी सौगी हो जाए, यानी कीचड़ जैसा तो नहीं बनाना। आपको पता है ड्रेनेज का ख्याल रखना, और अभी आपने देखा भी होगा मेरे गमले में कितने बड़े-बड़े ड्रेनेज होल बने हुए हैं। यदि इसमें जल जमाव होगा तो इसकी पत्तियां, जैसा कि मैंने आपको बताया, सकलेंट होती हैं, फ्लैशी होती हैं, इसके अंदर पानी भरा होता है तो बहुत ही जल्दी यह गल जाएगा। इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि जब इसकी मिट्टी तैयार करें, मिट्टी वेल ड्रेन हो, और जब इसे वाटरिंग करते हैं तो पानी निकल जाए और आपके गमले में ना रहे। जैसे कि पानी देने का फॉर्मूला है कि पानी तभी दे जब मिट्टी की ऊपरी सतह दो इंच तक छूने पर सूखी लगने लगे। फालतू पानी देने से बचे। ठंड आने पर बहुत कम पानी देना है क्योंकि इस समय यह डोरमेंट यानी डोरमेंसी पीरियड में पीला हो जाता है और इसकी पत्तियां बहुत ही कम बचती हैं। जब इसके लिए हम मिट्टी बनाते हैं, turtle vine के लिए ऐसी मिट्टी तैयार करना है जिसे पानी बिल्कुल ना रुके। इसकी मिट्टी वैसी होनी चाहिए जैसी कि कैक्टस या सकलेंट की बनाई जाती है। इसके लिए आप गार्डन सॉइल 40% और 40% कंपोस्ट, बालू 20% और 20% परलाइट मिला सकते हैं। परलाइट मिलाने से फ्रेंड्स मिट्टी जो है वह एरिएशन बहुत अच्छी होती है उसकी, और मिट्टी वेल ड्रेन बनी रहती है, इसलिए हम परलाइट मिलाने की सलाह देते हैं। यदि आपके पास परलाइट नहीं है तो आप बालू की मात्रा को थोड़ी सी और बढ़ा सकते हैं।
यदि हम क्लाइमेट की बात करें तो इस पौधे को थोड़ा गर्म मौसम ही पसंद है। अगर गर्म स्थान पर रखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, जब भी सर्दियाँ शुरू हों तो इसे इंडोर रखना सही रहेगा, परंतु ज़्यादा सर्दी पड़ने पर यह मर सकता है। लेकिन फ्रेंड्स, मेरे जो ये turtle vine का पौधा है ये सर्दी गर्मी सब कुछ बर्दाश्त कर लेता है और ये मैं लेकर के जब से आई हूँ पाँच छः साल हो गए, हमेशा इसे प्रोपागेट करके नए नए बास्केट्स में बनाती रहती हूँ। इंडोर भी लगा रखा है, आउटडोर भी लगा कर रखा है, लेकिन ये कभी भी ख़त्म नहीं होता। एक बार आपके गार्डन में आ गया तो ऐसा नहीं होता कि बिल्कुल भी ये प्लांट मर जाए और ख़राब हो जाए। यदि turtle vine के लिए fertilizer की बात करें तो गर्मियों में यह तेज़ी से ग्रो होता है। इस समय इसे एक बढ़िया लिक्विड fertilizer दिया जाना चाहिए। इसके लिए आप सीवीड fertilizer या एप्सम सॉल्ट का यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, सीवीड fertilizer तो मैंने नहीं दिया है अभी तक, लेकिन एप्सम सॉल्ट को अभी गर्मियों में मैं हमेशा 15 से 20 दिनों पर स्प्रे बॉटल में डालकर, यानी कि एक चम्मच से थोड़ा सा कम स्प्रे बॉटल में डालती हूँ और उसे इसकी पत्तियों पर बहुत ही अच्छे से स्प्रे करती हूँ। एप्सम सॉल्ट क्या है और ये हमारे प्लांट पर किस तरीके से काम करता है, इस पर कई सारे वीडियोस मेरे चैनल पर हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं। वैसे एप्सम सॉल्ट पौधों को प्रकाश संश्लेषण की क्रिया लेने में, यानी कि अपने भोजन को बनाने में मदद करता है, पत्तियों को हरा और सुंदर चमकदार बनाता है। तो ये जो फॉलिएज वाले जितने भी प्लांट्स होते हैं, इनके लिए एप्सम सॉल्ट एक बहुत ही अच्छा fertilizer है। बाकी इसमें आप जब तैयार कर रहे हैं मिट्टी, उस समय थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट वगैरह मिला सकते हैं, बहुत ज़्यादा fertilizer की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन फ्रेंड्स, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब आप इसे बास्केट में लगाते हैं तो टाइम टू टाइम इसकी प्रूनिंग ज़रूर किया करें। जैसा कि ये देखो, ये पौधे जो हैं, मैं जब प्रूनिंग करूँगी और इसे वापस उसमें ही लगा दूँगी तो ये एक राउंड शेप लेकर बहुत ही सुंदर आकार में बहुत ही आकर्षित लगेगा। यदि ये लेगी हो जाएगा और एक तरह एक तरीके से ही, यानी एक तरफ से बढ़ता रहेगा, तो यह देखने में सुंदर नहीं लगेगा। तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि आपका जो पौधा है वो लेगी ना हो, टाइम टू टाइम आप उसे प्रून करते रहें और वापस उसको उसी गमले में लगा दें ताकि यह राउंड शेप में बहुत ही सुंदर तैयार हो जाए। फ्रेंड्स, ये पत्ती जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखो कितना सुंदर चमकदार हुआ है। इसमें कई प्रकार, यदि आप fertilizer या वाटरिंग की सही मात्रा नहीं रखते हो तो इसकी पत्तियाँ थोड़ी मुड़ी हुई सी और चमकदार नहीं होती, बड़ी-बड़ी नहीं लगती। लेकिन यदि सही मात्रा में वाटरिंग, सनलाइट और fertilizer का आप ख्याल रखते हैं तो ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है और इसकी पत्तियाँ बहुत ही चमकदार भी होती हैं।
तो fertilizer में आप एप्सम सॉल्ट और सीवीड को 15 से 20 दिनों पर दे सकते हो। वैसे वाटरिंग करने का सबसे बेहतर तरीका मुझे ये लगता है ऐसे प्लांट्स के लिए, चाहे वह वॉन्डरिंग जीव का प्लांट हो या फिर ये turtle vine हो, इन सब पे स्प्रे करना ज़्यादा बेहतर होता है, बजाय इसके कि हम उड़ेल कर पाइप से इसमें पानी डालें। इस पर यदि हम स्प्रे करते रहते हैं तो मेरे अनुभव से मुझे लगता है इसकी पत्तियाँ ज़्यादा सुंदर और चमकदार बनती हैं और निखर कर आती हैं। यदि इसके पेस्ट और डिजीज़ यानी कीट रोग की बात करें कि किस तरीके के पेस्ट और डिजीज़ इसमें लग सकते हैं, तो वैसे इसमें पेस्ट की समस्या कम ही देखी जाती है, पर जड़ों के सड़ने की समस्या हो सकती है। इससे बचने के लिए आप ऐसे गमले का प्रयोग करें जिसमें नीचे होल्स ज़रूर बने हों और पौधों में पानी डालने पर पानी बहुत नी, तुरंत नीचे से निकल जाए। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। अगर पौधों पर किसी प्रकार के कीट दिखाई दे तो तेज़ धार वाले स्प्रे बॉटल से स्प्रे करें। इसके अलावा नीम ऑयल का स्प्रे तो आप कर ही सकते हैं। फ्रेंड्स, एक चीज़ का और ध्यान रखें कि turtle vine के लिए बहुत बड़े गमले का चुनाव ना करें। तीन से लेकर पाँच इंच के गमले में यह बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है और क्योंकि ये एक hanging plants है तो यदि आप इसे हैंग कर रहे हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ज़्यादा बड़े गमले को हैंग ना करें। छोटे गमले में यह बहुत ही सुंदर तरीके से भर भी जाता है और देखने में बहुत ही आकर्षक भी लगता है। turtle vine घर को ज़्यादा आकर्षक बनाते हैं, ये प्लांट्स बहुत ही सुंदर लगते हैं। इसके लिए कुछ ज़रूरी टिप्स हैं जिनको फॉलो करना चाहिए। जैसे अगर कोई ऐसी खिड़की हो जिस पर ठीक ठाक धूप आती हो, आप घने turtle vine से भरे दो तीन गमले बाहर की तरफ लटकते हुए लगा सकते हैं, जिससे बाहर से आपका घर काफ़ी सुंदर लगेगा, काफ़ी ग्रीनरी रहेगी। इसके अलावा हैंगिंग बास्केट में इसे लगाकर आप घर के एंट्रेंस पर लगा सकते हैं या फिर बालकनी में दो तीन जगह पर लगा सकते हैं। बस आपको यह ध्यान रखना है कि वहाँ पर धूप आती हो थोड़ी, ऐसा ना हो कि बिल्कुल भी धूप ना आती। जैसे अभी मैंने आपको दिखाया बालकनी में मैंने लगा रखा है ऐसी जगह पे जहाँ इवनिंग में धूप मिल पाती है, जब सूर्य पश्चिम की तरफ जाता है। अब हम ये देखते हैं कि इसकी प्रोपोगेशन कैसे हो सकती है। आप इस पौधे की छोटी सी कटिंग भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। आप बस इसकी चार पाँच जो है कटिंग ले लीजिए, चार छः इंच की एक कटिंग स्टेम कटिंग लेना है और इसे पॉटिंग मिक्स में लगा देना, जस्ट प्लेस कर देना है। कटिंग लगाने के बाद मिट्टी में हमेशा थोड़ी नमी बना कर रखें और पौधा इनडायरेक्ट सनलाइट में रखें, यानी कटिंग लगाने के बाद आप ऊपर से थोड़ा सा स्प्रे कर दें पानी, जब भी कटिंग लगाते हैं इकट्ठे चार पांच कटिंग्स लगाएं ताकि वह जल्दी से वो बास्केट भर जाए और पौधा जो है घना नज़र आए। फ्रेंड्स, यहाँ तक की जानकारी आपको अच्छी लगती है तो चैनल को Like, Share और subscribe करना ना भूलें। turtle vine को आप अपने घर में बहुत ही आसानी से जगह दे सकते हैं। बस आपको fertilizer, सनलाइट और वाटरिंग का ख्याल रखना है। इस बात का भी ख्याल रखना है कि इसके लिए ज़्यादा बड़े गमले का चुनाव ना करें। प्रूनिंग ऐसे प्लांट के लिए बहुत ही ज़रूरी है। हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि कभी भी आपका जो turtle vine का पॉट है वह लेगी ना दिखे, आकर्षक दिखे, तो ये बहुत ही सुंदर लगेंगे। वाटरिंग जब भी करनी है वीक में एक बार बहुत अच्छे से वाटरिंग करें, लेकिन टाइम टू टाइम स्प्रे ज़रूर किया करें। मैं दिन में कम से कम दो तीन बार स्प्रे ऊपर से करती हूँ। आप देखिए पत्तियाँ कितनी सुंदर और चमकदार हुई हैं। Thank you friends.